Accent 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 का अर्थ होता है लहजा, उच्चारण विशिष्टता, स्वर, जोर देना या महत्व देना। हर देश में या हर रीजन में लोगों का बात करने का, लोगों को बोलने का एक अलग लहजा होता है, उसको उसका Accent कहते हैं। जैसे कुछ लोग वर्ड के पहले जोर देते हैं, कुछ लोग वर्ड के लास्ट सिलेबल पे जोर देते हैं, उसको उसका Accent कहते हैं। जैसे इंडियन Accent, ब्रिटिश Accent और अमेरिकन Accent. और इसी तरीके से हमारे इंडिया में तो लोकल Accent भी बहुत सारे पाए जाते हैं। इसको इन सेंटेंसेस से और अच्छे से समझ लेते हैं। He speaks with a strong southern accent. He speaks मतलब कि वह बोलता है, with a strong southern accent मतलब कि मजबूत दक्षिणी लहजे में। तो पूरे सेंटेंस का मतलब हुआ कि वह मजबूत दक्षिणी उच्चारण के साथ या लहजे के साथ बोलता है। She spoke English with a faint Dutch accent. She spoke मतलब उसने बोली, मतलब कि वह English बोलती थी, with a faint Dutch accent मतलब कि मंद डच लहजे में। तो पूरे सेंटेंस का मतलब हुआ कि वह मंद डच लहजे में या मंद डच लहजे के साथ English बोलती थी।
चैनल पर और भी videos हैं जिन्हें आप जाके देख सकते हैं। लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।